रमश्कार मैं हूँ आपके साथ जोती कनौजी और आप देख रहें तेजस 24 नियोज आई रूख करते हैं खबर की ओर कनौज सदर कोतवाली छेतर के अंदरगत बकस पूर्वा गाउं के ग्राम सभा की जमीन पर कबजे का विरोध करने पर गाउं के ही कुछ लोगों ने युवक को मार पीट कर घायल कर दिया दरजनों ग्रामिनों शुकरवार की देर रात आरोपियों पर कारवाही को लेकर सदर कोतवाली पहुंचे ग्राम प्रधान पंकच कुमार ने जानकारी देते हुए बताया गाउं के श्रीलाल्व, जस्वंत, सुशिर, दिलिप, सरवेश, राजकपूर, जबरिया, ग्राम समाज की भूमी पर कबजा कर रहे हैं जब गाउं के लोगों ने इसका विरोध किया तो उक्त लोगों ने गाउं के एक युवक पर हमला कर दिया, जिसमें युवक धायल हो गया ग्राम प्रधान ने बताया कि इस मामले को लेकर उन्होंने सदर S.D.M. से शिकायद की थी, जिस पर लेकपाल ने जाच की भी की थी, लेकिन राज़ितिक दबाब चलते मामले को दबा दिया गया देर राध दरजनों ग्रामीडों ने सदर कुतवाली पहुँचकर आरोपयप पर कारिवाही की मांग की, लोगों ने बताया गाउं के लोग घर से निकलने नहीं दे रहे हैं उन लोगों ने यह बताया कि अगर बाहर मिलोगे तो पकड़ कर मारेंगे रूना हमको लोगों मिखलने देते बाइन बिटिया की छेड़ थानी करते हैं कौन लोग एस रीलाल जस्मंत और सरवेफ और दलीप और राजकपूर यह सब लोग करते हैं कहां का मामला आए हैं तो आप कहां आई हैं हम ठाने में आए हैं आएं खाने में कोई सुनवाई कितने लोग आए हैं लग आए हैं किया आए हैं मेरे कहां से लूग पूरागू अपका क्या नाम है बहुत क्या आप क्या नाम है कहां से अब कहां आए आप लोग कि लोगों ने मारा कि लोगों मारा है दलेव राजकपूर सुचील अद्दा ओमजी क्या नाम है तुम्हारा क्या नाम है तुम्हारा क्या नाम क्या नाम है पंकश कुमार कहां से हैं क्या नाम है क्या मामला क्या है अब कहां आये हैं अब कहां आये हैं आप कोड़ बाली आई सब लोग आये अपनी मांग रखी है क्या मांग है आपके क्यूंकि वो जो क्राम समयाज की जमीन है उसे मुक्त किया जाएं गाउवालों का कहना है कि वो होली की जगा पे भी कपजा कर रहा है जी आहां वहां पे होली रखी जाती है तो आप गाउं के परदहान है आपने किसी अधिकारी से गोहर लगा है जी यहां लगा है ऐसे ही खबर से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहें यह तेजस 24 न्यूस